हेलो एवरीवन, आज का वीडियो कंटिन्यू करते हैं हम। EVS की बुक है और class 1 के लिए है, places of worship and our festivals. और लास्ट वीडियो में हमने इसको एक्सप्लेन किया था और आज की वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करेंगे। ओके, तो हम इसको कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, is the festival of colours. Colours का फेस्टिवल कौन सा होता है? दिवाली, क्रिसमस, होली, ईद। तो होली जो होती है ना, उस पर हम कलर्स से खेलते हैं, है ना। तो Holi is the festival of colours. Okay, next है B is the festival of lights. Light का फेस्टिवल क्या होता है? लाइट का, लाइट का फेस्टिवल होता है दिवाली। ओके, ये राइट आंसर है, Diwali is the festival of lights. Guru Parv is celebrated to mark the birthdays of, किसका बर्थडे होता है गुरु पर्व पे? Lord Ram, Sikh gurus, Lord Krishna, Jesus Christ. तो आंसर है सिख गुरु। ओके, जो गुरु पर्व है वो सिख गुरुज का जो बर्थडे होता है वो सेलिब्रेट करते हैं उस दिन, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Sikh gurus. Okay, next, okay next है पीपल प्रे करते हैं, सिंग करते हैं in church on Holi, Diwali, Guru Parv, Christmas. तो इसका आंसर होगा Christmas. C H R I S T M A S, Christmas. Okay, next है people on festivals wear new clothes, greet each other, greet each other, make special dishes, do all the above, wear new clothes. Okay, wear, जब कोई भी फेस्टिवल होता है तो हम क्या करते हैं, नए कपड़े पहनते हैं। तो क्या हो जाएगा? People wear new clothes on festivals. <clears throat> Next है look at the picture on left, its name is jumbled up, write the correct name with the help of this words in the blanks given. Okay, यहाँ पे आपको पिक दी हुई है और यहाँ पे फेस्टिवल का नेम दिया हुआ है, लेकिन जो फेस्टिवल का नेम है वो ऑर्डर वाइज नहीं है, तो आपको करेक्ट ऑर्डर में लिखना है। ओके, जो लेटर हैं वो आपके सामने दिए हुए हैं, पर आपको इन्हें ऑर्डर वाइज अरेंज करना है और एक फेस्टिवल का नेम लिखना है जो इससे बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है, दिया और ये दिवाली, क्योंकि जो दिवाली होती है उस पर हम दिया से घर डेकोरेट करते हैं। D I W A L I, ठीक है, ये हो गया दिवाली। नेक्स्ट क्या है? ये है सेवई। तो सेवई कब होती है? ईद उल फितर पे होती है। तो आपको इसमें से ईद उल फितर का जो स्पेलिंग है वो करेक्ट करके यहाँ पे ऑर्डर वाइज लिखनी है। ओके, तो हम लिखते हैं ईद उल फितर की स्पेलिंग क्या होती है? E I D U L F I T R. Okay, ये हो गया ईद उल फितर। और यहाँ पे क्या हो रहा है? लंगर बन रहा है। तो लंगर कहाँ बन, कब बनता है? गुरु पर्व पे बनता है। तो गुरु पर्व की स्पेलिंग हमें यहाँ पे करेक्ट वे में लिखनी है। तो गुरु पर्व की स्पेलिंग क्या होती है? G U R P U R A B. ठीक है, नेक्स्ट है ये क्या है? गुजिया। गुजिया कब बनती हैं? होली में बनती हैं। तो ये हो जाएगा H O L I, Holi. Okay, ये सेंटा क्लॉज, तो ये क्रिसमस में होते हैं। यहाँ C H R I S T M A S, Christmas. Okay, दिया फेस्टिवल दिवाली, ये सेवई है फेस्टिवल ईद उल फितर। लंगर बन रहा है तो फेस्टिवल क्या होगा? Guru Parv, G U R P U R A B. Gujiya है तो फेस्टिवल होगा Holi, H O L I. और ये सेंटा क्लॉज है तो हमारा फेस्टिवल क्या होगा? C H R I S T M A S, Christmas. Okay, next है name the festival when these dishes are cooked. यहाँ पे कुछ डिशेज दी हुई हैं और ये डिशेज किस फेस्टिवल पे बनाई जाती हैं तो उस फेस्टिवल का आपको नेम लिखना है। <clears throat> सेवई कब बनती हैं? सेवई बनती है ईद पे। तो ईद का पूरा नाम क्या होता है? ईद उल फितर होता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ईद उल फितर। ओके, ये केक है। केक कब बनता है? क्रिसमस पे बनता है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? क्रिसमस लिखेंगे। ओके, ये हो गया क्रिसमस। <clears throat> नेक्स्ट गुजिया। गुजिया कब बनती है? गुजिया बनती है होली पे। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? होली। ओके, एक बार इसको हम कंप्लीट कर लें, फिर जस्ट एक रिवीजन करेंगे और फिर वीडियो स्टॉप करेंगे। Fill in the blanks using the words given in the box. यहाँ आपके पास एक कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, Eid Mubarak, God, Moscow, Holi, twenty fifth December. तो हमें ये फिल करना है। <clears throat> All of, all of us pray to the same God. ठीक है, next Muslim go to, Muslim कहाँ जाते हैं प्रे के लिए? मॉस्को में जाते हैं।
Okay, is called the festival of colours. Colours का फेस्टिवल किसको कहा जाता है? होली को। On Eid ul Fitr people say Eid Mubarak. क्या कहते हैं? ईद मुबारक कहते हैं। Christmas is celebrated every year on twenty fifth December. Okay, तो ये fill in the blanks complete हुआ। All of us pray to the same God. हम लोग क्या करते हैं, जब भी हम प्रे करने जाते हैं गॉड को ही करते हैं। गॉड एक ही होते हैं, बस उनको सब अलग-अलग नाम से पुकारते हैं। ठीक है, मुस्लिम प्रे के लिए मॉस्को में जाते हैं। Muslims go to mosque to pray. Holi is called the festival of colours. On Eid ul Fitr people say Eid Mubarak to each other. Christmas is celebrated every year on twenty fifth December. Next है, यहाँ पे, अ, festivals नेम दिए थे, उस पे जो पीपल हैं वो क्या-क्या करते हैं, आपको टू एक्टिविटीज़ लिखनी थी और प्रे के लिए वो पीपल्स जो है कहाँ जाते हैं वो लिखना था। ठीक है, तो गुरु पर्व में क्या होता है, पीपल प्रे इन गुरुद्वारा। जो लोग हैं वो कहाँ जाते हैं, गुरुद्वारे में जाते हैं और लंगर सर्व करते हैं। तो पहला एक्टिविटी होता है कि people pray in gurdwara, second serve langar. और वो प्रे के लिए कहाँ जाते हैं, गुरुद्वारा में जाते हैं। ओके, ईद उल फितर में क्या होता है, people go to the mosque to pray and serve seviyan to all. ठीक है, ईद उल फितर पे क्या बनती हैं, सेवई बनती हैं जो सबको सर्व की जाती हैं। और पहला वो मॉस्को जाते हैं भगवान से प्रे करने के लिए, गॉड से प्रे करने के लिए। और वो प्रे करने के लिए कहाँ जाते हैं, मॉस्को में जाते हैं। दिवाली में क्या होता है, जो पीपल्स होते हैं वो decorate their homes with diyas and candles. जो दिवाली पे होते हैं वो हम अपना घर डेकोरेट करते हैं दिया और कैंडल से। सेकंड एक्टिविटीज़ होती हैं exchange sweets and gifts with each other. और स्वीट्स और गिफ्ट्स जो होते हैं वो एक दूसरे के साथ शेयर किए जाते हैं। <clears throat> और प्रे के लिए कहाँ जाते हैं, टेंपल में। Christmas go to church to pray. Christmas में क्या होता है कि चर्च में प्रे के लिए जाते हैं। डेकोरेट देयर क्रिसमस ट्री। और उस दिन क्या होता है, क्रिसमस ट्री को डेकोरेट किया जाता है। और प्रे के लिए कहाँ जाते हैं, चर्च में जाते हैं। ओके, तो आज की जो क्वेश्चन आंसर है इस चैप्टर के वो कंप्लीट हो गए हैं। तो हम एक बार इसको रिवाइज करते हैं और फिर वीडियो स्टॉप करते हैं। Holi is the festival of colours, Diwali is the festival of lights, Guru Parv is celebrated to mark the birthdays of Sikh gurus. People pray and Sikh church on Christmas.
People wear new clothes on festival. Okay, next है दिया किसका सिंबल है? दिवाली का। ओके, सेवई किस festivals में होती हैं? ईद उल फितर में। ठीक है, और लंगर गुरु पर्व, गुजिया होली और सेंटा क्लॉज क्रिसमस। ठीक है, अब ये डिशेज हैं वो किस फेस्टिवल पे बनाई जाती हैं वो आपको लिखना है। सेवैयाँ बनती हैं ईद उल फितर पे, प्लम केक बनता है क्रिसमस पे और गुजिया बनती हैं होली पे। ओके, इनकी आपको स्पेलिंग लर्न होनी चाहिए, आप स्पेलिंग लर्न कर लेना। And next fill in the blanks. All of us pray to the same God. Muslim goes to a mosque to pray. Holi is called the festival of colours. On Eid ul Fitr people say Eid Mubarak to each other. Christmas is celebrated every year on 25th December. <clears throat> What people do? Guru Parv, people pray in Gurudwara, serve langar. Eid ul Fitr, go to the mosque to pray, served sevaiya to all. Diwali पे क्या होता है? Decorate their homes with diyas and candles. Second, exchange sweets and gifts with each other. Christmas, go to the church to pray, decorate their Christmas tree. Next में है where do people go to the pray? Gurdwara. Guru Parv में कहाँ प्रे करने को जाते हैं? गुरुद्वारा। ईद उल फितर में कहाँ प्रे करने जाते हैं? मॉस्को। दिवाली पे कहाँ जाते हैं? टेम्पल। और क्रिसमस पे जाते हैं चर्च। ओके, तो आज का जो वीडियो है यहीं पे स्टॉप करते हैं। अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल होते हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए thank you and have a nice day.